लेक पैलेस जिसे महाराजा ने अपनी शादी के सर्थ पर बनवाया था महाराणी के लिए किला यह किला जो अपने अंदर कई खूबियों को सहजे हुए है जिसके खूपशूरती देखते ही बनती है सिटी निजवन के परिक्रम कारकरम अंतरगत आज हम आपको लेचलते हैं गोविनगर के लेक पैलस जिसे महाराजा रगवास सिंग ने शादी की सर्थ पर अपनी महाराणी के लिए बनवाया है अलाकी अब उत्त किला जरजार हो चुका है वहीं अब इसको पूर्णार जिनो धार करने उधायपूर के कंपनी को दे दिय गया है जिससे इसके पूराने बैवह को पूर्णाष पीट के आजये औरे हैरीटेश की रूपे इस्थापीट के जय सेके किले के बारे में इतियासकार बताते हैं कि महाराजा रग्रास सिंग की शादी 1859 में निवाड उदैपूर में महाराणा पताप के वनसर महाराणी रारावट से हुई थी जो की सौभाग गुमरी की नाम से जानी जाती थी जिनके लिए यह कोविंद कर के किला बनवाए गयता है इस किले के निर्मार के पीछे एक अलग ही कहानी है दरसल महाराजा रग्रास सिंग की शादी के पहले महाराणी के परिवार वालों ने यह शर्त रखी थी कि जिस तरह से हमारे हैं उदैपूर में लेक पैले से उसी प्र छलाब खुदा गया है उस तलाब के किनारे लकडि का कट बंगला बनवाया गया जिससे लिएक पहले उसका कुछ हिस्सा दिख सके साथी कई नहीं हाल कोँछ कण करवाया गया इस किले का भाववे सेंट्रल हाल उल्टा महल और दर्या महल कई खुबसूरत महल है जो अपने आप में कई खूबियों को समेटे हुए है यह किला अब काफी जर्जर हालत में और कुछ समय तक इसमें पुलिस ट्रेनिंग सेंट्रल हाल ही खुला हो था लेकिन अ पाट के साथ अपने महलों में रहा करते थी वहीं इस बारे में वरिष्टी त्यासकार असत खान ने बता है कि दरसल गोविन गढ़का जो किला है को महराजा रगुराज सिंग जी की महरानी जो रनावट महरानी के नाम से सुभाग कुमरी जानी जाती की उलके लिए गोविन गढ़का लेक पैलेस बनाये गया महराजा रगुराज सिंग जी की शादी 1859 में महराना परताब के बंच में मिवाड उदैपुर मुझी उन लोगों ने शादी पहले शर्ट रखी कि अगर जिस तरह से हमारे हम लैक पहले से उदैपुर में उसी तरह से उस राजकुमारी के लिए हमारी अगर आप के तो हम शादी करेंगे तो रिवा महराज विश्मास सिंगी ने अपने वेटे के शादी के लिए ये शर्ट मान ली और 1859 सी ही लैक पैलेस उस लैक पैलेस एक तलाव खुदवाना शुरू किया उस तलाव के किनारे एक कठवे का लकडी का कठवंगला जैसे बनवाया जैस तो 1800 इंक्यामन से लेकर 1855 तक गुविंगर के किले का निर्मान करवाया गया और महराजा रगुराज सिंग जी जो महराणी जिनका नाम सोभाग कुमरी था वो हाँ पर रहा करती थी और रिवा मी रहती थी उसमें दरिया महल और कठवंगला और कई अच्छे सुन्दर सुन महल बनवाएगे और कई पिडियों में निर्मान चला महराजा विश्मना सिंग ने जो काम शुरू किया महराजा रगुराज सिंग जी ने उसमें काम करवाया और महराजा गुलाब सिंग जुदेव ने भी उसमें काम करवाया और महराजा गुलाब सिंग जुदेव ने भी 85-86 में जब वो पुलिस ट्रेनिंग में गया तो भी बहतर था कुछ मरम्मत हो रही थी उसके बाद मौजूद अहालत में काफी धस्त हो चुके हैं लेकिन सुनने माया है कि कोई राजस्थान की एक कंपनी है उसको लेकर और निर्मान करवा रहे हैं वो इस तरह से गोविनगड का किला अद्भूत है उंचे उंचे गेट महरापदार बड़े बड़े हाल जहां पर महराजा मार्टन सिंग्जु देव ने उनने 172 में बागेला म्यूजियम कायम करवाया गोविनगड में और सफेश शेर और म्यूजियम के वज़े से गोविनगड नहीं है